हेलो गाइस, तो कैसे हो सब लोग। तो यहाँ पर एक जो प्रॉब्लम है काफ़ी लोगों को देखने को मिला है, जो कि है ऐप आइकन जो उसका home screen में शो नहीं होता है। तो करंटली यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे home screen के अंदर मेरा जो डायलर एप्लीकेशन है वो शो नहीं हो रहा है। तो मैं आपको इसका सोल्यूशन बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखो, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। तो इस प्रॉब्लम का होने का दो कारण है, या तो आपने एप्लीकेशन को डिसेबल कर दिया है या तो आपका जो एप्लीकेशन है वो अनइंस्टॉल आपने कर दिया होगा। तो यहाँ पर दो कारण है जिससे आपका जो ऐप है वो शो नहीं होता है आपके home screen के अंदर, या फिर आप उस एप्लीकेशन को यूज़ नहीं कर पाते हो। तो अगर आपका एप्लीकेशन डिसेबल हो गया तो डिसेबल का इनेबल करने के लिए आपको जाना होगा किसी भी एप्लीकेशन के अंदर। जैसे मैं कोई भी एक एप्लीकेशन को ले लेता हूँ, जैसे कि मैं क्रोम को यहाँ पर ले लेता हूँ, तो इसको आपको क्लिक करके रखना है। अगर आपका Xiaomi का डिवाइस है या फिर आपका realme, बाकी किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस है तो वहाँ पर आपको इसको जो है क्लिक करके रखना है। आपको यहाँ पर ऐप इन्फो का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके अंदर आपको जाना होगा। इसके अंदर जाने के बाद यहाँ पर गाइस आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिसेबल और इनेबल का। तो यहाँ पर देख सकते हो मेरे फ़ोन के अंदर ये जो डिसेबल इनेबल का ऑप्शन है वो नहीं आ रहा है। तो अगर आपका जो एप्लीकेशन वो गलती से डिसेबल हो गया तो यहाँ पर आपको एक इनेबल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर नीचे आप देख सकते हो, तो यहाँ पर आपको इनेबल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको इनेबल पर जैसे ही आप क्लिक करोगे, यहाँ पर जो आपका एप्लीकेशन वो आपके home screen के अंदर शो होने लगेगा, उसको आप जो है प्रॉपरली यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ पर Xiaomi के काफ़ी सारे ऐसे फ़ोन्स के अंदर जो है हमें इनेबल डिसेबल का जो ऑप्शन वो देखने को नहीं मिलता है सिस्टम एप्लीकेशन के अंदर। और अगर आपका कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यानी कि कोई एप्लीकेशन आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है, तो हो सकता है कि आपने गल, गलती से जो एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दिया होगा, तो वहाँ से आप जो है प्ले स्टोर से वापस उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। लेकिन जो सिस्टम एप्लीकेशंस होते हैं उसको जो है आप डिसेबल भी कर पाते हो काफ़ी सारे एंड्रॉइड फ़ोन्स के अंदर। लेकिन जैसे कि Xiaomi के फ़ोन्स के अंदर जो आप सिस्टम एप्लीकेशन को डिसेबल नहीं कर पाते हो, realme के फ़ोन के अंदर जो आप एप्लीकेशन को डिसेबल कर पाओगे। तो ऐसा कुछ जो है सेटिंग हमें देखने को मिलता है और इस तरीके से आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो और प्रॉपरली जो है आपके फ़ोन के अंदर ये काम करेगा। ऐसा कोई भी जो है आपको इशू देखने को नहीं मिलेगा अगर आप इस तरीके को फॉलो करते हुए। अगर आपका फ़ोन के जो है अंदर आपको जो एप्लीकेशन वो शो नहीं हो रहा तो इस तरीके को आप यूज़ करो, आपका हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। एंड अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है मुझे तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको दूसरा सोल्यूशन बता दूंगा। तो ये था आपके लिए वीडियो, चैनल पर तो सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।